आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ आपको पता होना चीए कि Autocratic Teaching होती क्या है अगर मैं इसकी बात करूँ Autocratic Teaching की ये जो है सबसे Traditional Method है Teaching का जिसको मैं Oldest भी कह सकती हूँ और Traditional भी कह सकती हूँ ठीक है? Traditional Method है मतलब काफी टाइम से यही Method जो है यूज हो रहा है Teaching के लिए ये जो है वो Traditional Method है अब ये Traditional Method है that simply means कि जितने भी हमारे जो Old Time से जो Teaching Method चले जा रहे हैं उसमें क्या होता था? Teacher जो होता था वो Main हुआ करता था Teacher जो होता था वो Teacher Centered Education हुआ करता था मतलब इसमें क्या था? Curriculum भी Teacher Decide करेगा, Method भी Teacher Decide करेगा उस subject को या उस syllabus को या उस topic को किस method से पढ़ाना है कब पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, वो सारा क्या है Teacher ही डिसाइड करता था Teacher Centered Method है ये Teaching Strategy इसमें क्या होता है कि teacher ही material चूज करता है Choosing material अब इस material में कोई topic हो जाएगा, कोई subject हो जाएगा और वही decide करता है कि हमें वो material कैसे, how, present in front of student मतलब इसमें students का कोई role नहीं होता है No role of students Students का role केवल इतना होता है No role of students की उन्हें teacher को क्या करना है सुनना है, समझना है और adopt करना है ठीक है, इसमें students का कोई जैसे आज कल की जो modern education की बात करें तो modern education जो होती ही, student centered होती है जिसमें students ही अपने lesson plan decide करते है activities में participate करते है, group discussion करते है ठीक है, मतलब active रहते हैं लेकिन इसमें क्या होते है Students जो होते है, passive mode में होते है active mode में ना होकर, passive mode में होते है इसमें students का role जादा नहीं होता है teacher centered होता है तो हम देख लेते हम अप्शयों ह时候 हमारे पहला है teacher orientation तो ये बिलकुल correct है, this का हमारे teacher ko होता है teacher का होता है, au, teacher पहले quiet होता है teacher oriented होती है, बिलकुल correct है second is, student in passive state students जो होते है वो Ihr active state में होकर किसमें, passive state में होते है genius बिल्कुल सही है क्योंकि यह स्टुडेंट सेंटर नहीं होती है तो यह option भी आपका क्या हो गया बिल्कुल करेक्ट हो गया थर्ड option है teacher has command over education system मैंने अलड़ी का है कि यह जो है वो teacher centered है that simply means कि पूरे education system पर teacher का ही command है तो यह option में बिल्कुल क्या हो गया means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरूसा आज ही डाउनलोट करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 चार्स उपर